परिचय। बच्चों, आज हम एक नए विषय का अध्ययन करेंगे। आगे बढ़ने से पहले क्या कोई मुझे कार्बोहाइड्रेट के विषय में बताएगा? हाँ सर, इससे हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है। शाबाश रवि, प्रतिदिन की ज़िंदगी में कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर के लिए ऊर्जा का प्रमुख स्रोत हैं। फल, सब्ज़ी, दूध आदि कार्बोहाइड्रेट के मुख्य स्रोत हैं। सर, और हमें सूर्य के प्रकाश से क्या मिलता है? ये एक अच्छा प्रश्न है रमन। सूर्य के प्रकाश से हम विटामिन डी प्राप्त करते हैं। ये हमारे शरीर में कैल्शियम तथा फास्फोरस के अवशोषण तथा उपापचय को बढ़ाता है। सर, यदि हमारे शरीर को विटामिन डी नहीं मिलेगी तो क्या होगा? रमन, विटामिन डी की कमी से अनेक गंभीर रोग जैसे रिकेट्स, मोटापा, हृदय के रोग या उच्च रक्तचाप हो सकता है। बच्चों, आज हम जैव अणु अध्याय में इन सभी विषयों का अध्ययन करेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। जैव अणु को परिभाषित करना, कार्बोहाइड्रेट्स का वर्णन करना, कार्बोहाइड्रेट का वर्गीकरण करना, प्रोटीनों की व्याख्या करना, एमिनो अम्लों का वर्गीकरण करना, प्रोटीनों की संरचना को जानना, एंजाइम को परिभाषित करना, विटामिनों के बारे में जानना, विटामिनों तथा उनकी कमी से होने वाले रोगों का वर्गीकरण करना और न्यूक्लिक अम्ल की संरचना की व्याख्या करना। परिभाषा। जैव रसायन विज्ञान की वो शाखा है जिसके अंतर्गत जीवों के रासायनिक संगठन तथा उनकी संरचना और उनके अंदर होने वाले विभिन्न रासायनिक परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है। जीवन का आधार बनाने वाले जटिल कार्बनिक अणु जो कि जीवों के निर्माण, उनके विकास और रखरखाव के लिए आवश्यक होते हैं, जैव अणु कहलाते हैं। जैव अणु जीवधारियों के साथ एक क्रम में जुड़े होते हैं। जीवधारी, अंग, ऊतक, कोशिका, अंगक तथा जैवाणु। कोशिका। कोशिका जीवन की एक मौलिक इकाई है। ये इतनी सूक्ष्म यानी छोटी होती है कि इसे नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता है। अतः इन्हें देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग किया जाता है। कोशिकाएं जीवन के लिए आवश्यक रसायनों के पैकेट हैं। कोशिका में वृद्धि करने तथा विभक्त होकर नई कोशिकाओं के निर्माण करने की क्षमता होती है। ये संतति कोशिकाएं आगे चलकर विभक्त होकर नई कोशिकाओं को उत्पन्न करती हैं। कोशिकाएं परस्पर जुड़कर ऊतकों का निर्माण करती हैं। ऊतक परस्पर मिलकर अंगों का निर्माण करते हैं और अंग परस्पर मिलकर जीवों का निर्माण करते हैं। एक जीवित कोशिका में 50 तत्व शामिल होते हैं। एक जीवित कोशिका में सबसे प्रचुर मात्रा में मिलने वाला पदार्थ जल होता है, जो कि कोशिका का कुल 70 प्रतिशत भार बनाता है। जल के अतिरिक्त कोशिका में बड़ी संख्या में कार्बन यौगिक पाए जाते हैं। कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट यौगिकों जैसे glucose, fructose, sucrose, starch, cellulose आदि की एक महत्वपूर्ण श्रेणी का निर्माण करते हैं, जो कि हमारे प्रतिदिन के क्रियाकलापों में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कार्बोहाइड्रेटों को पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा कीटोन या उन यौगिकों के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो उन्हें जल अपघटित कर सकते हैं। इन्हें सैकेराइड्स के नाम से भी जाना जाता है। ये हमारे भोजन का सर्वश्रेष्ठ स्रोत हैं। ये मुख्यतः पौधों से उत्पन्न होते हैं। सामान्य सूत्र C X H दो ओ वाई वाले यौगिकों को कार्बोहाइड्रेट नाम दिया गया था। कार्बोहाइड्रेटों का वर्गीकरण। कार्बोहाइड्रेटों को जल अपघटन में उनके व्यवहार के आधार पर मुख्यतः निम्नलिखित तीन वर्गों मोनोसेकेराइड, ओलिगोसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड में वर्गीकृत किया गया है। मोनोसेकेराइड ये ऐसे सरल कार्बोहाइड्रेट होते हैं जिनका जल अपघटन नहीं किया जा सकता है तथा ये सरलतम कार्बोहाइड्रेट ही रहते हैं। उदाहरण ग्लूकोज, फ्रक्टोज।
ओलिगोसैकेराइड, ये ऐसे कार्बोहाइड्रेट हैं जो कि जल अपघटन द्वारा मोनोसैकेराइड की दो से नौ इकाइयाँ देते हैं। इनकी उपश्रेणियाँ होती हैं जो कि एक निश्चित ओलिगोसैकेराइड के जल अपघटन द्वारा निर्मित मोनोसैकेराइड इकाइयों की वास्तविक संख्या पर निर्भर करती हैं। डाइसैकेराइड के जल अपघटन से मोनोसैकेराइड की दो इकाइयाँ प्राप्त होती हैं। उदाहरण, माल्टोज, सुक्रोज। ट्राइसैकेराइड के जल अपघटन से मोनोसैकेराइड की तीन इकाइयाँ प्राप्त होती हैं। उदाहरण, रेफिनोज। टेट्रासैकेराइड के जल अपघटन से मोनोसैकेराइड की चार इकाइयाँ प्राप्त होती हैं। उदाहरण, स्टेकिलोज। पॉलीसैकेराइड, ये ऐसे कार्बोहाइड्रेट हैं जो कि बहुलक अणु होते हैं तथा जिनके जल अपघटन से अनेक संख्या में मोनोसैकेराइड की इकाइयाँ प्राप्त होती हैं। उदाहरण, स्टार्च, ग्लाइकोजन तथा सेल्यूलोज। मोनोसैकेराइड्स। एल्डिहाइड समूह वाले मोनोसैकेराइड्स एल्डोज कहलाते हैं, जबकि कीटोनिक समूह वाले मोनोसैकेराइड्स कीटोज कहलाते हैं। कार्बन परमाणुओं की संख्या के आधार पर इन्हें विभिन्न श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है। तीन, चार, पाँच, छह तथा सात कार्बन परमाणुओं वाले मोनोसैकेराइड्स क्रमशः ट्रायोज, टेट्रोज, पेंटोज, हेक्सोज तथा हेप्टोज कहलाते हैं। डी ग्लूकोज, डी गैलेक्टोज तथा डी मैनोज तीन मुख्य एल्डोहेक्सोज हैं जो प्रकृति में व्यापक रूप से पाए जाते हैं। मोनोसैकेराइड के नाम के पहले लगा हुआ डी अक्षर विन्यास को दर्शाता है, क्योंकि ये ग्लिसरेल्डिहाइड से व्युत्पन्न हुए हैं। ग्लिसरेल्डिहाइड दो प्रतिबिंब विन्यास को दर्शाता है। ग्लूकोज सी छह एच बारह ओ छह। ग्लूकोज प्रकृति में मुक्त अथवा संयुक्त अवस्था में पाया जाता है। मुक्त अवस्था में ये मीठे फलों तथा शहद में उपस्थित होता है। पके हुए अंगूरों में 20% से अधिक ग्लूकोज पाया जाता है।
संयुक्त अवस्था में ग्लूकोज डाइसैकेराइड तथा पॉलीसैकेराइड में पाया जाता है। जल अपघटन पर माल्टोज तथा स्टार्च ग्लूकोज उत्पन्न करते हैं। ग्लूकोज को बनाने की विधियाँ निम्न हैं। इक्षु शर्करा के जल अपघटन द्वारा ये अल्कोहल की उपस्थिति में तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के प्रयोग द्वारा इक्षु शर्करा के जल अपघटन से बनाया जा सकता है। ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज दोनों समान मात्रा में निर्मित होते हैं। ग्लूकोज फ्रक्टोज की तुलना में इथाइल अल्कोहल में कम घुलनशील होता है, अतः ये क्रिस्टलों के रूप में निकलता है। स्टार्च के जल अपघटन द्वारा औद्योगिक स्तर पर ग्लूकोज को स्टार्च के जल अपघटन से प्राप्त किया जाता है। इसके लिए स्टार्च को तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ तीन सौ तिरानवे केल्विन और दो से तीन पर ताप पर क्वथन किया जाता है। ग्लूकोज की रासायनिक अभिक्रियाएँ। ग्लूकोज की खुली श्रृंखला संरचना में एक एल्डिहाइड समूह, एक प्राथमिक अल्कोहलिक समूह और चार द्वितीयक अल्कोहलिक समूह पाए जाते हैं। ग्लूकोज हाइड्रोजन साइनाइड के साथ संयोग करके ग्लूकोज साइनोहाइड्रिन का निर्माण करता है। ग्लूकोज हाइड्रोक्सिल एमीन के साथ अभिक्रिया करने पर एक ऑक्सीम जैसे एल्डिहाइड देता है। ग्लूकोज फिनाइल हाइड्राजीन के साथ अभिक्रिया करके फिनाइल हाइड्राजोन देता है। ग्लूकोज एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ अभिक्रिया करके पेंटा एसीटेट बनाता है, जो ग्लूकोज में पाँच ओ एच समूहों की उपस्थिति की पुष्टि करता है। दुर्बल ऑक्सीकरण कर्मक द्वारा ग्लूकोज ऑक्सीकृत होकर ग्लूकोनिक अम्ल का निर्माण करता है। सुदृढ़ ऑक्सीकरण कर्मक द्वारा ग्लूकोज ऑक्सीकृत होकर ग्लूकैरिक अम्ल का निर्माण करता है। सोडियम अमलगम के साथ अपचयन करके ग्लूकोज सार्बिटॉल एक हेक्साहाइड्रिक अल्कोहल में अपचयित हो जाता है। जब ग्लूकोज तनुक्षारीय विलयन के साथ अभिक्रिया करता है, तब ये उत्क्रमणीय समावयवीकरण से होकर गुजरता है तथा डी ग्लूकोज, डी मैनोज तथा डी फ्रक्टोज का साम्य मिश्रण बनाता है। ये टॉलेन अभिकर्मक, फेलिंग विलयन तथा बेनेडिक्ट विलयन को अपचयित करता है।
ग्लूकोज की चक्रीय संरचना। कुछ साक्ष्य ये संकेत करते हैं कि डी ग्लूकोज की विवृत श्रृंखला संरचना साम्यावस्था में प्राथमिक रूप से दो चक्रीय रूपों के साथ पाई जाती है। ये अनेक अभिक्रियाएं CHO समूह की अनुपस्थिति को दर्शाती हैं। ग्लूकोज दो भिन्न क्रिस्टलीय रूपों में पाया जाता है, जिन्हें अल्फा तथा बीटा कहते हैं। ग्लूकोज का अल्फा रूप गलनांक 303 केल्विन, इसके सांद्र विलयन से 303 केल्विन ताप पर क्रिस्टलीकरण द्वारा प्राप्त किया जाता है, जबकि ग्लूकोज का बीटा रूप गलनांक 373 केल्विन पर ग्लूकोज के गर्म एवं संतृप्त विलयन से इसके क्रिस्टलीकरण से प्राप्त किया जाता है। ये परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन को दर्शाती है। एक ध्रुवण घूर्णक यौगिक के विशेष घूर्णन का साम्यावस्था में परिवर्तन होना परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन कहलाता है। यह परीक्षण इस तथ्य को दर्शाता है कि शर्कराएं साधारणतः चक्रीय हेमीएसिटेल या हेमिकीटल संरचनाओं के रूप में पाई जाती हैं तथा केवल बहुत कम अणु ही विवृत श्रृंखला संरचना में पाए जाते हैं। हावर्थ संरचनाएं। चक्रीयकरण के परिणाम स्वरूप एनोमेरिक कार्बन असममित हो जाता है तथा फिशर प्रक्षेप में नवीन निर्मित OH समूह या तो बाईं तरफ अथवा दाईं तरफ पाया जाता है। इसके परिणाम स्वरूप दो समावयवी बनते हैं। ऐसे समावयवी जिनमें हाइड्रोक्सिल समूह C1 के दाईं तरफ स्थित होता है, अल्फा डी समावयवी कहलाते हैं। ऐसे समावयवी जिनमें हाइड्रोक्सिल समूह C1 के बाईं तरफ स्थित होता है, बीटा डी समावयवी कहलाते हैं। हावर्थ संरचना में वलय यानी रिंग के निचले मोटे किनारे यानी सिरे पर्यवेक्षक के सबसे पास होते हैं। फिशर प्रक्षेप में दाईं तरफ वाले समूह हावर्थ संरचना में वलय यानी रिंग की सतह के नीचे लिखे होते हैं। फिशर प्रक्षेप में बाईं तरफ वाले समूह हावर्थ संरचना में वलय यानी रिंग की सतह के ऊपर लिखे होते हैं।
फ्रक्टोज। फ्रक्टोज पौधों में पाया जाने वाला एक सरल मोनोसेकेराइड है। ग्लूकोज तथा गैलेक्टोज के साथ ये तीन खाद्य मोनोसेकेराइडों में से एक है, जो कि पाचन के दौरान सीधे ही रुधिर धारा में अवशोषित हो जाते हैं। पके हुए फलों के रसों तथा शहद में ये ग्लूकोज के साथ पाया जाता है। ये लेव्यूलोज भी कहलाता है, क्योंकि प्राकृतिक फ्रक्टोज लेवोरोटेटरी होता है। संयुक्त अवस्था में ये सुक्रोज तथा इन्यूलिन नामक पॉलीसेकेराइड में पाया जाता है। औद्योगिक स्तर पर ये तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से इन्यूलिन के जल अपघटन द्वारा बनाया जाता है। फ्रक्टोज के गुण। फ्रक्टोज के मुख्य गुण निम्नलिखित हैं। ये भी दो चक्रीय अवस्थाओं में पाया जाता है, जो कि C5 पर OH की कीटोनिक समूह से C2 पर अभिक्रिया द्वारा निर्मित होता है। इस प्रकार पाँच सदस्यीय वलय बनती है तथा इसकी फ्यूरेनोस संरचना होती है। ये भी परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन को दर्शाता है। ये रंगहीन क्रिस्टलीय ठोस है तथा ये स्वाद में मीठा होता है। ये ग्लूकोज के मुकाबले जल तथा अल्कोहल में अधिक घुलनशील होता है। ये भी टॉलेन अभिकर्मक, फेहलिंग विलयन तथा बेनेडिक्ट विलयन को अपचयित करता है। डाइसेकेराइड। ऐसे कार्बोहाइड्रेट जो कि जल अपघटन पर मोनोसेकेराइड की दो इकाइयाँ देते हैं, डाइसेकेराइड कहलाते हैं। उदाहरण के लिए जल अपघटन पर सुक्रोज, अल्फा डी ग्लूकोज तथा बीटा डी फ्रक्टोज देता है। इसका अर्थ यह है कि डाइसेकेराइड मोनोसेकेराइड की दो इकाइयों के संघनन अभिक्रिया द्वारा बने होते हैं। मोनोसेकेराइड के हेमी एसिटल जल के अणु के निष्कासन के साथ संघनित हो जाते हैं। ऐसे आबंध जो कि दो मोनोसेकेराइड इकाइयों को परस्पर जोड़ते हैं, ग्लाइकोसाइडिक बंध कहलाते हैं।
सभी डाइसैकेराइड क्रिस्टलीय ठोस तथा जल में घुलनशील होते हैं। ये दो श्रेणियों में बटे होते हैं। अपचायी शर्करा। यदि किसी मोनोसैकेराइड इकाई का अपचायी केंद्र मुक्त होता है तो डाइसैकेराइड शर्करा अपचायी होती है तथा अनअपचायी शर्करा। यदि दो मोनोसैकेराइड इकाइयां अपने कार्बोनिल समूह द्वारा परस्पर जुड़ी होती हैं तो डाइसैकेराइड शर्करा अनअपचायी होती है। सुक्रोज। सुक्रोज सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला डाइसैकेराइड है तथा ये सभी प्रकाश संश्लेषी पौधों में पाया जाता है। ये एक सफेद क्रिस्टलीय ठोस है जो कि जल में घुलनशील होता है। जब ये इसके गलनांक द्रवण बिंदु से ऊपर गर्म किया जाता है तो ये एक भूरे रंग का पदार्थ कैरामेल का निर्माण करता है। औद्योगिक रूप से ये गन्ने तथा चुकंदर से निकाला जाता है। सुक्रोज का जल अपघटन तनु अम्लों अथवा इन्वर्टेज एंजाइम से कराने पर यह समान मात्रा में डी ग्लूकोज तथा डी फ्रक्टोज देता है। सुक्रोज जमा छियासठ दशमलव पांच डिग्री के विशेष घूर्णन के साथ डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है। जल अपघटन पर सुक्रोज समान मात्रा में डेक्स्ट्रोरोटेटरी ग्लूकोज तथा लेवोरोटेटरी फ्रक्टोज का मिश्रण देता है। सुक्रोज का ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में समान मात्रा के मिश्रण में परिवर्तन होना ध्रुवीय घूर्णन के चिन्ह में परिवर्तन के द्वारा दर्शाया जाता है। इस प्रकार सुक्रोज का जल अपघटन शर्करा का अपवृत्तन कहलाता है। ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज का समान मात्रा का मिश्रण अपवृत्त शर्करा कहलाता है। माल्टोज। जब डाइएस्टेज एंजाइम द्वारा स्टार्च का जल अपघटन किया जाता है तो उत्पाद के रूप में माल्टोज बनता है। तनु अम्लों के साथ माल्टोज के एक मोल का जल अपघटन करने पर डी ग्लूकोज के दो मोल बनते हैं।
माल्टोज एक अपचायी शर्करा है। माल्टोज में दो डी ग्लूकोज इकाइयाँ परस्पर अल्फा ग्लाइकोसाइडिक बंध द्वारा जुड़ी होती हैं, जिसमें एक ग्लूकोज इकाई का C1 अन्य इकाई के C4 से जुड़ा होता है। ये स्वाद में मीठा होता है तथा ये प्रकृति में मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता है। इसमें मुक्त एल्डिहाइड पाया जाता है, जिससे इसमें फेहलिंग विलयन के अपचयन की क्षमता होती है। एल्डिहाइड समूह ऑक्सीकृत हो जाता है, जिसका अर्थ है कि माल्टोज जल में घुलनशील होता है। जलीय विलयन में ये परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन को दर्शाता है। लैक्टोज। लैक्टोज एक डाइसैकेराइड है, जो कि गैलेक्टोज तथा ग्लूकोज से मिलकर बना होता है। लैक्टोज अणु की एक विशेष आकृति होती है, जो कि प्रकाश सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखी जा सकती है। ये मुख्यतः गाय के दूध में पाया जाता है। ये दूध का लगभग दो से आठ प्रतिशत भाग बनाता है। ये दवा उद्योग में प्रयोग किया जाता है। इसके भौतिक गुणों तथा कम मूल्य के कारण ही इसका प्रयोग अधिक प्रचलित है। पॉलीसेकेराइड। पॉलीसेकेराइड मोनोसेकेराइड के बहुलक होते हैं, जो कि परस्पर ग्लाइकोसाइडिक बंध द्वारा जुड़े होते हैं। ये ग्लाइकेन्स भी कहलाते हैं। ऐसे पॉलीसेकेराइड जो कि एकल मोनोसेकेराइड के बहुलक होते हैं, होमोपॉलीसेकेराइड कहलाते हैं। एक होमोपॉलीसेकेराइड ग्लूकोज की अनेक इकाइयों से मिलकर बने होते हैं, जिन्हें ग्लूकेन कहते हैं। तीन महत्वपूर्ण पॉलीसेकेराइड जो कि सभी ग्लूकोइन होते हैं, स्टार्च, ग्लाइकोजन तथा सेल्यूलोज होते हैं। ये ग्लूकोज के बहुलक होते हैं तथा एक दूसरे से आणविक भार, ग्लूकोज अणुओं के मध्य बंध की प्रकृति तथा बहुलक श्रृंखला की डिग्री में भिन्न होते हैं।
स्टार्च। ये एक सफ़ेद पाउडर होता है, जो कि जल में आंशिक रूप से घुलनशील होता है। जब ये जल के साथ गर्म किया जाता है तो ये एक कोलाइडी निस्पंदन बनाता है, जिससे दो मुख्य घटक निष्क्रिय किए जा सकते हैं। एक घटक एमिलोज तथा दूसरा एमिलोपेक्टिन कहलाता है। एमिलोज ये जल में घुलनशील होता है। ये अल्फा डी ग्लूकोज का एक रेखीय बहुलक होता है। एक एमिलोस में 1000 डी ग्लूकोपाइरेनोज इकाइयों से अधिक पाई जाती है, जो कि अल्फा ग्लूकोसाइडिक बंध द्वारा जुड़ी होती है, जिसमें एक इकाई का C1 अगली इकाई के C4 से जुड़ा होता है। एमिलोपेक्टिन ये स्टार्च का जल में अघुलनशील भाग होता है। एक ग्लूकोज इकाई के C6 तथा दूसरे के C1 के मध्य शाखा बनती हैं, जो कि 20 से 25 इकाइयों के अंतराल पर पाई जाती हैं। इसका आणविक भार एक से छह मिलियन होता है। सेल्यूलोज। सेल्यूलोज डी ग्लूकोज इकाइयों का एक रेखीय बहुलक है, जो कि बीटा ग्लाइकोसाइडिक बंध द्वारा जुड़े होते हैं। श्रृंखलाएँ निकटवर्ती रज्जुकों की ग्लूकोज इकाइयों के मध्य पाए जाने वाले हाइड्रोजन बंधुओं द्वारा जुड़ी रहती हैं। श्रृंखलाओं का विन्यास बंडलों का निर्माण करता है, जो कि इसकी संरचना को उभार प्रदान करता है। सेल्यूलोज डी ग्लूकोज इकाइयों के संघनन से भी बनता है। ये टॉलेन अभिकर्मक या फेलिंग विलयन को अपचयित नहीं करता है। यीस्ट के द्वारा इसका किण्वन नहीं होता है। ये आसानी से जल अपघटित नहीं हो सकता है। दाब में जब ये तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म किया जाता है तो ये जल अपघटित होकर डी ग्लूकोज देता है। ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन एक बहुशाखित पॉलीसेकेराइड है, जो कि जंतुओं तथा कवक में संचित ऊर्जा के रूप में कार्य करता है। मनुष्य में ये प्राथमिक रूप से यकृत तथा पेशियों की कोशिकाओं में बनता तथा संचित होता है तथा लंबे समय तक द्वितीयक ऊर्जा संचार के रूप में कार्य करता है।
ये ग्लूकोज का एक बहुलक है, जो कि एक चार ग्लाइकोसाइडिक बंध द्वारा जुड़े होते हैं। ये एक सफ़ेद पाउडर है, जो कि जल में घुलनशील होता है। ये आयोडीन के साथ बैंगनी रंग देता है। ग्लाइकोजन का आणविक भार बहुत अधिक होता है, जो कि दो गुणा दस की घात पाँच से दस की घात आठ तक होता है। ये लगभग सभी मानव ऊतकों में पाया जाता है। ये यकृत में संचित होता है। जब शरीर को ग्लूकोज की आवश्यकता होती है तो एंजाइम ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में तोड़ देते हैं। कार्बोहाइड्रेटों का महत्व। ये जैव ईंधन के रूप में कार्य करते हैं तथा जीवधारियों के कार्यों को करने के लिए ऊर्जा प्रदान करते हैं। ये कोशिका झिल्ली के घटकों के रूप में कार्य करते हैं। ये वसीय अम्लों के खंडन में सहायक होते हैं तथा कीटोसिस को रोकते हैं। सेल्यूलोज के व्युत्पन्न विस्फोटक सेलुलाइट बनाने में उपयोग में लाए जाते हैं। ये शरीर में विभिन्न उपापचयी क्रियाओं के नियंत्रण में सहायक हैं। सेल्यूलोज एसीटेट का उपयोग फोटोग्राफिक फ़िल्म तथा पैकेजिंग पदार्थों में किया जाता है। ये पौधों में संचित भोजन के रूप में उपस्थित होते हैं, जैसे कि स्टार्च। प्रोटीन। जीवित तंत्र में प्रोटीन सर्वाधिक प्रचुरता में पाया जाने वाला जैव अणु है। प्रोटीन के मुख्य स्रोत दूध, दालें, पनीर, मूंगफली, मछली, मांस आदि हैं। ये शरीर के सभी भागों में पाए जाते हैं तथा जीवन की संरचना तथा कार्यों का आधार बनाते हैं। ये शरीर की वृद्धि तथा रख रखाव के लिए भी आवश्यक होते हैं। प्रोटीन सजीवों के अंदर विभिन्न कार्यों को प्रतिपादित करते हैं। इन कार्यों के अंतर्गत उपापचयी अभिक्रियाओं का उत्प्रेरण करना, डीएनए का प्रतिकृतिकरण, उद्दीपनों के प्रति अनुक्रिया करना तथा अणुओं का एक स्थान से दूसरे स्थान तक परिवहन करना आदि शामिल हैं।
एमिनो अम्ल। ये एमिनो व्युत्पन्न कार्बोक्सिलिक अम्ल होते हैं। अल्फा एमिनो अम्ल प्रोटीनों तथा पेप्टाइडों के मूलभूत अंग होते हैं। अल्फा एमिनो अम्लों में एमिनो समूह अल्फा कार्बन परमाणु पर स्थित होता है। किसी अणु में एमिनो तथा कार्बोक्सिलिक समूहों की आपेक्षिक संख्या के आधार पर एमिनो अम्लों को उदासीन, अम्लीय तथा क्षारीय एमिनो अम्लों में वर्गीकृत किया गया है। उदासीन एमिनो अम्ल यदि अणु में एमिनो तथा कार्बोक्सिलिक समूहों की संख्या समान हो तो ऐसे एमिनो अम्ल उदासीन एमिनो अम्ल कहलाते हैं। उदाहरण, ग्लाइसिन। क्षारीय एमिनो अम्ल यदि अणु में एमिनो समूहों की संख्या कार्बोक्सिलिक समूहों से अधिक हो तो ऐसे एमिनो अम्ल क्षारीय एमिनो अम्ल कहलाते हैं। उदाहरण, लाइसिन। अम्लीय एमिनो अम्ल यदि अणु में एमिनो समूहों की संख्या कार्बोक्सिलिक समूहों से कम हो तो ऐसे एमिनो अम्ल अम्लीय एमिनो अम्ल कहलाते हैं। उदाहरण, एस्पार्टेट। आवश्यक तथा अनावश्यक एमिनो अम्ल। सभी जीवों, पौधों तथा जंतुओं द्वारा एमिनो अम्ल संश्लेषित हो सकते हैं। ऐसे एमिनो अम्ल जो कि शरीर में संश्लेषित होते हैं, अनावश्यक एमिनो अम्ल कहलाते हैं। कई जंतु ऐसे एमिनो अम्ल का संश्लेषण करने में असमर्थ होते हैं, जो कि उनकी प्रोटीनों के लिए आवश्यक होते हैं। ऐसे एमिनो अम्ल जो कि शरीर में संश्लेषित नहीं हो सकते हैं तथा भोजन द्वारा ही ग्रहण किए जा सकते हैं, आवश्यक एमिनो अम्ल कहलाते हैं। एक वयस्क मानव के लिए 10 आवश्यक एमिनो अम्ल होते हैं। भोजन में आवश्यक एमिनो अम्लों की कमी से रोग हो सकते हैं, जैसे कि क्वाशियोरकोर। पेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड तथा प्रोटीन्स। एंजाइम जल अणु के निष्कासन द्वारा अल्फा एमिनो अम्लों का बहुलकीकरण करके पेप्टाइडों का निर्माण कर सकते हैं। एमिनो अम्लों के मध्य निर्मित CONH आबंध पेप्टाइड बंध या पेप्टाइड आबंध कहलाता है। इस प्रकार से जुड़ने वाले एमिनो अम्लों को एमिनो अम्ल अवशेष कहा जाता है।
ऐसे बहुलक जिनमें अनेक एमिनो अम्ल अवशेष पाए जाते हैं, पॉलीपेप्टाइड्स कहलाते हैं। पॉलीपेप्टाइड्स रेखीय बहुलक होते हैं। पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला का एक सिरा एक एमिनो अम्ल अवशेष में समाप्त होता है, जिसमें एक NH2 समूह पाया जाता है, जो कि एन सिरा कहलाता है। एमिनो अम्ल अवशेष में दूसरा सिरे पर COOH समूह पाया जाता है, जो कि सी सिरा कहलाता है। प्रोटीन्स ऐसे अणु होते हैं जिनमें एक या अधिक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं पाई जाती हैं तथा आणविक द्रव्यमान दस हजार से अधिक होता है। एक पेप्टाइड में बंधों का एक विशेष होता है, जो कि एमिनो अम्ल क्रम कहलाता है। एमिनो अम्ल क्रम उस एमिनो अम्ल के तीन अक्षरों द्वारा विशेषीकृत होता है। ये अक्षर परस्पर हाइफन द्वारा जुड़े होते हैं। प्रोटीनों का वर्गीकरण। आणविक आकृति के आधार पर प्रोटीनों को दो वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है, रेशेदार प्रोटीन तथा गोलिकाकार प्रोटीन। रेशेदार प्रोटीन। जब पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं समानांतर होती हैं तथा हाइड्रोजन एवं डाइसल्फाइड आबंधों द्वारा संयुक्त रहती हैं तो रेशा सम यानी रेशे जैसी संरचना बनती है। ऐसी प्रोटीनें रेशेदार प्रोटीन कहलाती हैं। ये जल में अघुलनशील होती हैं। ये जंतु ऊतकों के मुख्य संरचनात्मक पदार्थ की भांति कार्य करती हैं। उदाहरण, त्वचा में क्रेटिन, बाल, नाखून, सींग तथा ऊन। गोलिकाकार प्रोटीन। जब पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखलाएं कुंडली बनाकर गोलाकृति प्राप्त कर लेती हैं तो ऐसी संरचनाएं प्राप्त होती हैं। इनमें दुर्बल अंतराआण्विक बल पाया जाता है। ये जल में घुलनशील होती हैं। ये जैविक अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित करती हैं। उदाहरण, इंसुलिन तथा थायरोग्लोबिन। ये उपापचयी गतिविधियों के नियामकों की भांति कार्य करती हैं। उदाहरण के लिए इंसुलिन रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करता है। ये प्रतिजैविकों की भांति कार्य करती हैं तथा रोगों से शरीर की रक्षा करती हैं।
प्रोटीन की संरचनाएँ। प्रोटीन की संरचनाएँ कुछ जटिल होती हैं। प्रोटीन की संरचनाओं को चार स्तरों पर रखा गया है: प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक तथा चतुष्क संरचनाएँ। प्राथमिक संरचना। किसी प्रोटीन में विभिन्न एमिनो अम्लों के व्यवस्थित होने का क्रम प्रोटीन की प्राथमिक संरचना कहलाती है। एमिनो अम्लों के क्रम में कोई भी परिवर्तन होने पर अन्य प्रोटीन का निर्माण होता है, जो कि जैविक कार्यों को भी बदल देते हैं। द्वितीयक संरचना। किसी प्रोटीन की द्वितीयक संरचना का संबंध उस आकृति से है जिसमें पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला विद्यमान होती है। ये दो भिन्न प्रकार की संरचनाओं में विद्यमान होती हैं, अल्फा हेलिक्स तथा बीटा प्लीटेड शीट संरचना। अल्फा हेलिक्स संरचना पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं के नियमित कुंडलन, जो कि अंतरा आणविक बंधों द्वारा स्थापित होता है, उसके परिणाम स्वरूप बनती है। उदाहरण, किरेटिन। बीटा प्लीटेड संरचना में सभी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएँ लगभग अधिकतम विस्तार तक खींची रहकर एक दूसरे के पार्श्व में स्थित होती हैं तथा आपस में अंतरा आणविक हाइड्रोजन आबंध द्वारा जुड़ी रहती हैं। उदाहरण, रेशम, सिल्क। तृतीयक संरचना। ये द्वितीयक संरचना के और अधिक वलन यानी लिपटना को प्रदर्शित करती हैं। चतुष्क संरचना। कुछ प्रोटीनें दो या अधिक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं से मिलकर बनी होती हैं, जिन्हें उप इकाइयों के रूप में जाना जाता है। इन उप इकाइयों का सप्रिल विन्यास एक दूसरे के प्रति चतुष्क संरचना कहलाती है। प्रोटीनों का विकृतीकरण। जैविक निकाय में पाई जाने वाली विशेष त्रिविमा संरचना तथा जैविक सक्रियता वाले प्रोटीन प्राकृत प्रोटीन कहलाता है। जब प्राकृत प्रोटीन में भौतिक परिवर्तन करते हैं, जैसे ताप में परिवर्तन अथवा रासायनिक परिवर्तन करते हैं, जैसे पीएच में परिवर्तन आदि किया जाता है, तो हाइड्रोजन आबंधों में अस्त व्यस्तता उत्पन्न हो जाती है। स्कंदन भी प्रोटीन की जैविक क्रियाओं को खो देता है। इस प्रकार निर्मित स्कंदन प्रोटीनें विकृतीकृत प्रोटीनें कहलाती हैं। वो प्रक्रिया जिसमें प्रोटीनों के भौतिक गुणों के साथ साथ जैविक गुणों में परिवर्तन हो जाता है, प्रोटीनों का विकृतीकरण कहलाती हैं। उदाहरण, अंडे की सफेदी का स्कंदन तथा दही का जमना।
एंजाइम। एंजाइम जैव उत्प्रेरक होते हैं। ये साधारणतः गोलिकाकार प्रोटीन होते हैं, जो कि जैव तंत्रों में जैव उत्प्रेरकों की भांति कार्य करते हैं। इनमें अभिक्रियाओं की गति तीव्र करने की अद्भुत क्षमता होती है। उदाहरण के लिए, यदि हमारे भोजन नलिका में एंजाइम उपस्थित नहीं होते तो एक बार के भोजन के पाचन में लगभग 50 वर्ष का समय लगेगा। एंजाइमों के कुछ सामान्य तथा महत्वपूर्ण गुण निम्न हैं। एंजाइम किसी विशेष अभिक्रिया अथवा विशेष क्रियाधार के लिए विशिष्ट होते हैं। एंजाइम अनुत्प्रेरकीय अभिक्रिया की गति को अत्यधिक बढ़ा देती है। एक अनुकूल पीएच तथा 310 केल्विन तापमान पर इनकी क्रियाशीलता सर्वाधिक होती है। यहाँ तक कि एंजाइम की बहुत कम मात्रा भी एक अभिक्रिया की गति को बढ़ा देती है। एंजाइम क्रिया की क्रियाविधि। क्रियाधार अणु एंजाइम की सतह पर उपस्थित सक्रिय स्थानों यानी एक्टिव साइटों से जुड़ता है। सक्रिय स्थानों की आकृति इस प्रकार की होती है कि केवल क्रियाधार ही उसमें सही से जुड़ पाता है, जैसे कि एक ताला तथा चाबी। इस प्रकार के विशेष संयोजन द्वारा एंजाइम क्रियाधार कॉम्प्लेक्स का निर्माण होता है। एंजाइम अभिक्रिया की सक्रियण ऊर्जा को कम कर देते हैं। उदाहरणार्थ, सुक्रोज के अम्लीय जल अपघटन के लिए सक्रियण ऊर्जा 6.22 किलो जूल प्रति मोल है, जबकि सुक्रेज एंजाइम द्वारा जल अपघटित होता है तो सक्रियण ऊर्जा केवल 2.15 जूल प्रति मोल होती है।
विटामिन। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा के अतिरिक्त अन्य कार्बनिक यौगिक जो कि सामान्य स्वास्थ्य, वृद्धि तथा पोषण के लिए आवश्यक होते हैं, विटामिन कहलाते हैं। विटामिन कार्बनिक यौगिकों का एक समूह होता है जो कि जीवधारियों की वृद्धि तथा उनके क्रियाकलापों के लिए अल्प मात्रा में आवश्यक होते हैं। उनकी अनुपस्थिति से विशेष हीनता जनित रोग हो जाते हैं। विटामिन जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं जो कि A, B, C, T, E, H के अक्षरों द्वारा दर्शाए जाते हैं। पौधे सभी विटामिनों का संश्लेषण कर सकते हैं, किंतु कुछ विटामिन जंतुओं द्वारा निर्मित होते हैं। विटामिन डी सूर्य के प्रकाश द्वारा त्वचा में निर्मित हो सकते हैं। विटामिन, उनके स्रोत तथा हीनता जनित रोग। विटामिन ए वसा तथा तेल में घुलनशील होता है। ये वृद्धि तथा दृष्टि के लिए आवश्यक होता है। विटामिन बी एक जल में घुलनशील होता है तथा ऊष्मा द्वारा विखंडित होता है। विटामिन बी दो जल में घुलनशील होता है। ये ऊष्मा के प्रति स्थायी होता है तथा ऊष्मा द्वारा विखंडित होता है। विटामिन बी छह की कमी द्वारा मरोड़ हो जाती है। विटामिन बी बारह जल में घुलनशील होता है तथा इसमें कोबाल्ट पाया जाता है। ये प्रकृति में पाया जाने वाला लाल क्रिस्टल होता है। विटामिन सी जल में घुलनशील होता है। ये पकाने पर तथा वायु में रखने पर विखंडित होता है। ये त्वचा को स्वस्थ बनाए रखता है तथा रोगों के प्रति शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को विकसित करने में सहायक है। विटामिन डी वसा में घुलनशील तथा जल में अघुलनशील होता है। ये ऊष्मा तथा ऑक्सीकरण के प्रति स्थायी होता है। विटामिन ई वसा में घुलनशील तथा जल में अघुलनशील होता है। ये ऊष्मा तथा ऑक्सीकरण के प्रति स्थायी होता है। विटामिन एच वसा तथा जल में अघुलनशील होता है। विटामिन के वसा में घुलनशील तथा जल में अघुलनशील होता है। ये ऊष्मा तथा ऑक्सीकरण के प्रति स्थायी होता है।
विटामिनों का वर्गीकरण। विटामिनों की घुलनशीलता के आधार पर इन्हें दो मुख्य श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। वसा विलय विटामिन। इस वर्ग में उन विटामिनों को रखा गया है जो वसा तथा तेल में विलय होते हैं, परंतु जल में अविलय। ये विटामिन ए, डी, ई तथा के हैं। ये यकृत तथा एडिपोस यानी वसा संग्रहित करने वाला ऊतक में संग्रहित रहते हैं। इन विटामिनों को अधिक मात्रा में ग्रहण करने पर अधिविटामिनता हो जाती है। जल में विलय विटामिन। बी वर्ग के विटामिन तथा विटामिन सी जल में विलय होते हैं, अतः इन्हें एक साथ इस वर्ग में रखा गया है। जल में विलय विटामिन की पूर्ति हमारे आहार में नियमित रूप से होनी चाहिए, क्योंकि इन्हें हमारे शरीर में संचित नहीं किया जा सकता है। विटामिन एच एक अपवाद है, क्योंकि ये जल तथा वसा में अघुलनशील होता है। न्यूक्लिक अम्ल। न्यूक्लिक अम्ल न्यूक्लियोटाइडों की लंबी श्रृंखला वाले बहुलक होते हैं। ये आनुवंशिक गुणों के स्थानांतरण तथा प्रोटीनों के जैव संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। न्यूक्लिक अम्ल प्रोटीनों के साथ संयुग्मित होकर न्यूक्लियोप्रोटीन का निर्माण करते हैं। न्यूक्लिक अम्ल दो प्रकार के होते हैं, डीऑक्सीराइबोस न्यूक्लिक अम्ल यानी डीएनए तथा राइबोस न्यूक्लिक अम्ल यानी आरएनए। न्यूक्लिक अम्ल में एन युक्त दो प्रकार के विषम चक्रीय क्षारक पाए जाते हैं, प्यूरिन तथा पिरिमिडीन। प्यूरिन क्षारक एडेनिन तथा ग्वानिन प्यूरिन क्षारकों की श्रेणी में आते हैं, क्योंकि इनमें प्यूरिन की भांति विषम चक्रीय यौगिक पाए जाते हैं। पिरिमिडीन क्षारक ये ऐसे यौगिकों का एक समूह है जिसके अंतर्गत साइटोसिन, थायमीन तथा यूरेसिल आते हैं, जो कि न्यूक्लिक अम्लों के घटक हैं। डीएनए तथा आरएनए।
डीऑक्सीराइबोस न्यूक्लिक अम्ल। ये डीऑक्सीराइबोस पेंटोज शर्करा तथा एडेनिन, ग्वानिन, थायमीन तथा साइटोसिन क्षारों से मिलकर बना होता है। शर्करा इकाई के C5 पर एक फॉस्फेट समूह उपस्थित होता है। डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स की इकाइयां फॉस्फेट समूह द्वारा जुड़ी होती हैं। इस प्रकार ये डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स के जैव बहुलक होते हैं तथा इनमें पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स की द्विकुंडलित संरचना पाई जाती है। डीएनए के दोनों रज्जुक परस्पर एक दूसरे के पूरक होते हैं। ये आनुवंशिक सूचनाओं का वाहक होता है तथा विशिष्ट प्रोटीन के निर्माण के लिए ये सूचनाओं तथा निर्देशों को कोशिका में भेजता है। राइबोस न्यूक्लिक अम्ल। इसमें राइबोस शर्करा, दो पिरिमिडीन तथा दो प्यूरिन क्षारक पाए जाते हैं। शर्करा इकाई के C5 पर एक फॉस्फेट समूह उपस्थित होता है। राइबोन्यूक्लियोटाइड्स की इकाइयां फॉस्फेट समूह द्वारा जुड़ी होती हैं। ये राइबोन्यूक्लियोटाइड्स के जैव बहुलक होते हैं तथा एकल कुंडलित संरचना पाई जाती है। आरएनए मेमोरी को संचित करने की प्रक्रिया से जुड़ा होता है तथा ये प्रोटीन के जैव संश्लेषण में सहायक है। न्यूक्लिक अम्लों के जैविक कार्य। आनुवंशिक स्थानांतरण। डीएनए की द्विकुंडलित संरचना जीव की आनुवांशिक सूचनाओं का संग्रह घर होता है। वो प्रक्रिया जिसके द्वारा एक डीएनए अणु कोशिका के केंद्रक में स्वयं दो समान अणुओं का निर्माण करता है, प्रतिकरण कहलाता है। प्रोटीन संश्लेषण। ये प्रोटीन के संश्लेषण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये दो चरणों में पूर्ण होता है। अनुलेखन। डीएनए की एक रज्जुक से आनुवंशिक सूचनाओं का आरएनए में प्रतिलिपिकरण करने की प्रक्रिया को अनुलेखन कहते हैं। स्थानांतरण। स्थानांतरण या रूपांतरण वो प्रक्रिया है जिसमें अमीनो अम्लों के बहुलकन से पॉलीपेप्टाइड का निर्माण होता है। एमिनो अम्लों के क्रम व अनुक्रम दूत आरएनए में पाए जाने वाले क्षारों के अनुक्रम पर निर्भर करता है।
क्या आप जानते हैं? डीएनए सीढ़ी के पार्श्व शर्करा तथा फॉस्फेट अणुओं से मिलकर बने होते हैं। हमारा पूरा डीएनए क्रम न्यूयॉर्क शहर की टेलीफोन डायरेक्टरी के 200 से 1000 पृष्ठ भर देगा। रक्त शर्करा स्तर दो हार्मोनों, ग्लूकागोन तथा इंसुलिन द्वारा नियंत्रित होते हैं, जो कि अग्नाशय द्वारा स्रावित किए जाते हैं। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। जीवन का आधार बनाने वाले जटिल कार्बनिक अणु जो कि जीवों के निर्माण, उनके विकास और रखरखाव के लिए आवश्यक होते हैं, जैव अणु कहलाते हैं। कार्बोहाइड्रेटों को पॉलीहाइड्रॉक्सी एल्डिहाइड अथवा कीटोन या उन यौगिकों के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो उन्हें जल अपघटित कर सकते हैं। ग्लूकोज अल्कोहल की उपस्थिति में तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के प्रयोग द्वारा इक्षु शर्करा के जल अपघटन से बनाया जा सकता है। एक ध्रुवण घूर्णक यौगिक के विशेष घूर्णन का साम्यावस्था में परिवर्तन होना परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन कहलाता है। सुक्रोज का ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में समान मात्रा के मिश्रण में परिवर्तित होना ध्रुवीय घूर्णन के चिन्ह में परिवर्तन के द्वारा दर्शाया जाता है। इस प्रकार सुक्रोज का जल अपघटन शर्करा का अपवृतन कहलाता है। ग्लाइकोजन एक बहुशाखित पॉलीसेकेराइड है, जो कि जंतुओं तथा कवक में संचित ऊर्जा के रूप में कार्य करता है। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा के अतिरिक्त अन्य कार्बनिक यौगिक जो कि सामान्य स्वास्थ्य, वृद्धि तथा पोषण के लिए आवश्यक होते हैं, विटामिन कहलाते हैं। न्यूक्लिक अम्ल न्यूक्लियोटाइडों की लंबी श्रृंखला वाले बहुलक होते हैं। ये आनुवांशिक गुणों के स्थानांतरण तथा प्रोटीनों के जैव संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।